नमस्कार, मैं हूं Sanjay Kishore. साल का आखिरी ग्रैंड स्लैम US Open शुरू हो चुका है और क्वार्टर फाइनल के आगे के क्वार्टर फाइनल से जो, जो भी मैचेज होंगे वो आप सोनी नेटवर्क पर देख सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि इस बार इन मैचेस मैचेस की कमेंट्री चार भाषाओं में हो रही है। इंग्लिश में कमेंट्री सोनी टेन टू पे, हिंदी में सोनी टेन थ्री पे और सोनी टेन फोर पे तमिल और तेलुगु में कमेंट्री होगी। हमारे साथ गौरव नाटेकर मौजूद है, पूर्व टेनिस खिलाड़ी। गौरव हिंदी में कमेंट्री करेंगे। गौरव, टीवी पर आपका स्वागत है, कैसे हैं?
नमस्ते, धन्यवाद। बहुत ही अच्छा चल रहा है और आ, साल का आखिरी ग्रैंड स्लैम मेजर है US Open, तो आ, काफी निगाहें सब टेनिस दर्शकों की उसी पे होगी।
आ, जानना चाहेंगे कि अगर मेंस की बात करें तो इस बार आप किस खिलाड़ी पर दांव लगाना चाहेंगे?
देखिए, जोकोविच तो नहीं खेल रहा है तो, और नडाल जैसे हम सब जानते हैं कि बहुत बड़ी उनकी एब्डोमिनल इंजरी हुई थी विंबलडन के बाद, इसलिए उन्हें भी काफ़ी रेस्ट लेना पड़ा। तो मैं समझता हूँ अगर फेवरेट्स माने जाए तो मेडवेडेव जो कि पहले एक दो राउंड में काफ़ी अच्छा फॉर्म दिखा रहे हैं। राफेल नडाल भले वो अस्सी टक्के फिट हो, लेकिन राफेल नडाल एट्टी परसेंट काफ़ी भारी पड़ सकता है बाकी प्लेयरों के लिए। किरियोस जिनका इतना फॉर्म अच्छा रहा है विंबलडन में फाइनल पहुंचने के बाद, वॉशिंगटन डीसी में बड़ी टूर्नामेंट जीत चुके थे वो। आ, मैं समझता हूँ ये तीन है, और फिर उसके बाद एक तो और जो जेन नेक्स्ट जिसे कहते हैं कार्लोस अल्कराज है। आ, मैं समझता हूँ इन चारों में से आ, मैं समझता हूँ कि यही फेवरेट्स होंगे।
और विमेंस की अगर बात करें तो आपके फेवरेट खिलाड़ी कौन है और क्यों?
देखिए, विमेंस में श्वांटेक जो कि वर्ल्ड नंबर वन है, आ, साल में फ्रेंच ओपन खेलने के पहले और फ्रेंच ओपन के बाद पैंतीस या छत्तीस मैच लगातार वो जीत चुकी थी और एक बहुत ही अच्छा फॉर्म था उनका। पिछले एक या डेढ़ महीने में उनका फॉर्म अच्छा इतना अच्छा नहीं रहा है, लेकिन जिस तरह से उनकी उनकी एक लय है, उनका एक कॉन्फिडेंस है, एक तजुर्बा है, मैं समझता हूँ कि वो फेवरेट रहेगी US Open में।
अगर हम बात करें कि बाकी ग्रैंड स्लैम से तो ये डिफरेंट कैसे है? साल का आखिरी ग्रैंड स्लैम है तो ये बाकियों से डिफरेंट है और कितना चुनौतीपूर्ण है?
यहाँ पे चुनौती कुछ अलग है क्योंकि एक तो अम, अ, साल का आख- आखिरी ग्रैंड स्लैम है, काफ़ी प्लेयर थोड़े से अ, थक के आते हैं यहाँ पे, अ, जो कि बड़े टॉप टेन प्लेयर्स है। अ, सितंबर तक काफ़ी उनके साल में मैचेस काफ़ी खेल चुके हैं, बॉडी पे अ, थोड़ी ज़्यादा वेयर एंड टेयर होती है और इसीलिए आप आप देखोगे कि US Open में काफ़ी खिलाड़ी इंजरी के साथ रिटायर होते हैं, वॉक ओवर देते हैं या उनको इंजरीज होती है। वो एक चुनौती है। दूसरा, न्यूयॉर्क में इतना जो लुई आर्मस्ट्रॉन्ग स्टेडियम है या आर्थर ऐश स्टेडियम है, वहाँ पे इतना आवाज़ रहता है और वहाँ के जो दर्शक है वो बहुत अग्रेसिव है, विंबलडन के तरह चुपचाप नहीं बैठते हैं। तो थोड़ा सा एक Football या जो अमेरिका में जो अमेरिकन Football है उस तरह का एक माहौल बन जाता है। और कुछ प्लेयर, कुछ खिलाड़ी है जो ये उनको ये माहौल बहुत अच्छा लगता है, लेकिन काफ़ी खिलाड़ी ऐसे भी है जो काफ़ी डिस्टर्ब हो जाते हैं इस माहौल के साथ। सबसे सबसे बड़ी जो चुनौती है ये ये दोनों ही मैं समझता हूँ।
अच्छा, अगर भा, इस बार भारत का कोई भी खिलाड़ी वहां पर नहीं है तो निराशाजनक बात जरूर है। क्या नई पौध जो है, नई जनरेशन में कोई ऐसा खिलाड़ी नजर आ रहा है जो आगे चलकर स्टार हो भारत के लिए?
अनफॉर्चुनेटली अभी तो ऐसा कोई खिलाड़ी मुझे नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन जैसा मैं काफ़ी बार कहता हूँ कि हर एक देश में अपनी स्पोर्ट्स में एक साइक्लिक इफेक्ट रहता है। मैं समझता हूँ कि अभी भारतीय टेनिस जो है वो एक वैली से गुजर रहा है। काफ़ी अच्छे खिलाड़ी है, जूनियर्स है, फेडरेशंस, गवर्नमेंट भी काफ़ी कुछ कर रही है, लेकिन एक ट्रांजिशन जो हो रहा है वो मैं समझता हूँ अगले दो या तीन साल में भारतीय टेनिस में होगा। सानिया मिर्ज़ा भी इस बार इंजरी के वजह से नहीं खेल रही है। रोहन बोपन्ना डबल्स और मिक्स डबल्स में खेल रहे हैं। सिंगल्स में रामकुमार रामनाथन, सुमित नागल हार गए क्वालिफाइंग में। तो मैं समझता हूँ कि ये एक फेज़ है और अगले दो या तीन साल में ज़रूर हम दो या तीन अच्छे जूनियर को देखेंगे जो कि मेंस और वुमेन्स में आके अच्छा परफॉर्मेंस देने लगेंगे।
आ, मैंने कहीं सुना था कि सानिया मिर्जा जो रिटायरमेंट प्लान है वो शायद बदलना चाह रही हैं। आ, आपके पास क्या जानकारी है? आप तो दोस्त हैं, इस सर्कल में रहते हैं, इसलिए मैं जानना चाहता हूँ।
जी हाँ, दोस्त दोस्त तो है, लेकिन एक बहुत ही कठिन डिसीजन है ये, क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी अनाउंस किया है कि इस साल के अंत में वो रिटायर करेगी। उनका छोटा बेटा है ईशान, फैमिली कमिटमेंट्स है, बाकी भी कमिटमेंट्स है, और 15-20 साल से लगातार 20 या 25 हफ्तों को ट्रैवल करना, खेलना, एक मानसिक और एक शरीर पे भी काफ़ी प्रेशर और वेयर एंड टेयर आ जाता है। आ, मैं समझता हूँ, मुझे मालूम नहीं अभी US Open वो नहीं खेल रहे इसलिए उनका क्या प्लान है, मैं लेकिन मैं समझता हूँ कि यही स्पोर्ट्स की खूबी भी है और खराबी भी कि एक US Open में जो वो चाहते थे उनका आखिरी ग्रैंड स्लैम हो, अगर वो नहीं खेल पाती है, वापस अगले साल आके सिर्फ ऑस्ट्रेलियन ओपन खेलना या एक दो बड़े टूर्नामेंट्स खेलना, मैं समझता हूँ कुछ मायने नहीं रखती है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि इस साल के अंत में वो रिटायर हो जाएंगी।
बहुत बहुत शुक्रिया गौरव नाटेकर। हम उम्मीद करते हैं कि एक दो साल में, जैसा कि आपने बताया, भारत का कोई खिलाड़ी उभरे और इन ग्रैंड स्लैम में ग्रैंड स्लैम में अपना जौहर दिखलाए। हम इंतजार है हमें आपका, आपकी कमेंट्री का, हिंदी में कमेंट्री सुनना चाहेंगे जब क्वार्टर फाइनल्स के आगे के मैचेस आप दिखलाएंगे सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क पर। बहुत बहुत शुक्रिया sir.
Thank you, thank you, धन्यवाद।
Thank you.